देश की आजादी को 75 साल हो गए हैं जहां पूरा भारत आजादी का अमरत महसव मना रहा है आजादी के अमरत महसव में भारत के और से किये गई सरहानी कार्यों की प्रशंसा की जा रही है वहीं कई अतिहासिक कदम भी उठाए जा रही हैं जिसमें से एक ऐसा कदम जो सीधा आकाश में इतिहास लिखेगा जी हाँ, SSLV के जरिये आजादी सेट को लॉंच किया गया है जिसमें 750 लड़कियों का योगदान है लेकिन ये सैटलाइट क्या है और इस अभ्यान में लड़कियों को क्यों चुना गया है इन सबसे जुड़ी जानकारी आज हम आपको अपनी इस वीडियो में देने वाले हैं नमस्कार मैं हूँ शिवानी मांगवानी और आप देख रहे हैं The News 15 दरसल इस रो SSLV के जरी आजादी सेट यानि सैटलाइट को लॉंच किया गया है इस सैटलाइट की सबसे महत्वपोन और खास बात ये है कि सैटलाइट को 756 चात्राओं ने मिलकर बनाया है जो अपने आप में देश के लिए बेहद ही गर्व की बात है वहीं आपको ये भी बता दें कि सैटलाइट को Space Kids India नाम की एक कमपनी द्वारा बनाया गया है साथ ही ये भी जान लीजिए कि इस से इस रों के Small Satellite Launch वीकल यानि की SSLV से लाँच किया जाएगा साथ ही सैटलाइट को बनने में 6 महीनी का समय लगा है वहीं अगर बात करें सेटलाइट के वजन की तो इस सेटलाइट का वजन 8 किलो है जिसमें 50-50 ग्राम के 75 अलग-अलग पैलोट्स लगे है अब तक आप इस सेटलाइट के बारे में बहुत कुछ जान चुके हैं लेकिन बहुत लोगों के मन में ये भी सवाल होगा कि आखिर SSLV है क्या तो अगर वैज्ञानिक भाशा में इसका मतलब जाने तो बता दे कि SSLV का मतलब है Small Satellite Launch वीकल यानि कि ये रॉकेट छोटे सेटलाइट की लॉंचिंग का काम करता है जनकारी के अनुसार इसमें कम बजन वाले सेटलाइट लॉयर अर्थ आर्विट में छोड़े जाते हैं ताकि ये बड़ी आसानी के साथ अंतरिक्ष में भेजे जा सके तो ये तो रही सेटलाइट की बाद लेकिन बहुत से लोग ये भी जाना चाहते हैं कि इस पहल में केवल लड़कियों को ही क्यों चुना गया तो इस सवाल का जवाब भी है हमारे पास इस प्रोजेक्ट में लड़कियों को शामिल करनी की वज़ा है कि ताकि लड़कियों के वी जारुकता पैदा हो और वह भी अपने आपको किसी से कमना समझते हुए बड़े सपने देखने की हिम्मत रखें और जीवन में हमेशा कुछ बड़ा और औरों से अलग करें क्योंकि इस लिए इस प्रोजेक्ट में सिर्फ लड़कियों को चुना गया है वो कहते हैं ना कि हमारी छोरी किसी छोरों से कम नहीं जिसका एक्जामपल इन लड़कियों ने सेट कर दिया है तो इस वीडियो में बस उतना ही साथी देश और दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों के लिए हमें आज ही सब्सक्राइब करें